Hello everyone, welcome to GATE Academy and Unacademy. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि एक डिसीजन मेकिंग क्वेश्चन है जो अभी स्टूडेंट फेस कर रहे हैं, जो gate 2023 के डिफरेंट राउंड, COAP के डिफरेंट राउंड से गुजर रहे हैं और उनका एक क्वेश्चन है कि सर मुझे जो मैं चाहता था, जो मैं आ, सोचता हूं कि मुझे इस particular X Y Z I I T में इस पर्टिकुलर एक्स वाई जेड स्ट्रीम पे या फिर एक्स वाई जेड स्पेशलाइजेशन में एमटेक करना है और मुझे नहीं मिल रहा है, तो क्या मुझे स्पॉट राउंड का वेट करना चाहिए? तो यही क्वेश्चन का आंसर मैं इस वीडियो में दे रहा हूं और मेरा आंसर है कि don't wait for spot round. और ये क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं, इसके पीछे काफी सारी रिटर्न में जानकारी जो है वो आपको COAP के पोर्टल पे ही मिल जाएगा, जो आईआईटी खड़गपुर में 2023 का जो इंफॉर्मेशन ब्रोशर शेयर किया आपसे उसमें ही मिल जाएगा। तो एक एक करके सारी चीजें मैं आपको बताता हूं कि आपको क्यों स्पॉट राउंड के लिए वेट नहीं करना चाहिए। सबसे पहली बात कि ये जो स्पॉट राउंड है ये अनसर्टेन है, इसमें कोई निश्चितता नहीं है, ये सर्टेन नहीं है कि आपके लिए स्पॉट राउंड होगा ही होगा और उस पर्टिकुलर आईआईटी में जहां पे आप जाना चाहते हैं और उस पर्टिकुलर स्ट्रीम जो आप लेना चाहते हैं उसी स्ट्रीम में आपको चीजें स्पॉट राउंड में मिल जाएंगी। तो ये क्यों अनिश्चित है इसके बारे में सारी जानकारी आपको यहाँ पे इस इंफॉर्मेशन ब्रोशर में मिल जाता है। देखिए, सबसे पहले तो ये इंफॉर्मेशन ब्रोशर मैंने ओपन किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि tentative schedule for main rounds of offer, तो यहाँ पे सारा शेड्यूल दिया गया है। ये आपके पास फाइनल शेड्यूल है जहां पे ये लिखा हुआ है जून 17 से जून 19 तक आपके पास फिफ्थ राउंड जो है वो COAP का चलेगा। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज आप यहाँ पे भी देखेंगे कि रिटेन एंड वेट का ऑप्शन यहाँ पे हटा दिया गया है, तो आप या तो यहाँ एक्सेप्ट कर सकते हैं या तो रिजेक्ट कर सकते हैं। रिजेक्ट करेंगे तो आपके नेक्स्ट जो आपका पीयर होगा उसको ये सारी चीजें शिफ्ट हो जाएंगी, जो आपसे कम रैंक का होगा और वो चाहता है कि वही ब्रांच उसको मिले, तो ये चीजें नेक्स्ट में उनके पास चले जाएंगी। तो आपको रिजेक्ट करना है, या फिर आप कर सकते हैं कि जो फाइनल राउंड में आपको मिल रहा है आप उसको एक्सेप्ट कर ले, भले ही थोड़ा बहुत इधर उधर हो उसको एक्सेप्ट कर ले। कारण ये है क्योंकि इसके बाद जो चालू होगा वो है एडिशनल राउंड, और ये जो एडिशनल राउंड है देख सकते हैं यहाँ पे कितने राउंड्स का प्लान किया गया है। यहाँ पे 6, 7, 8, 9 और टेंथ राउंड भी हो सकता है, हो सकता है इलेवेंथ राउंड भी हो जाए। तो सर इतने सारे राउंड्स क्यों करवाए जा रहे हैं? कारण ये है कि इतने सारे राउंड्स एक्स्ट्रा या फिर एडिशनल करवाने के पीछे प्लान है कि आप जो आईआईटी, जो भी IITs हैं वो सारे IITs ये चाहते हैं कि उनके सारे सीट्स जो वेकेंट सीट्स है वो इस एडिशनल राउंड में फिलअप हो जाए, मतलब कोई भी वेकेंट सीट्स वो नहीं रखना चाहते। तो ये एडिशनल राउंड है, ये स्पॉट राउंड नहीं है। और ये जब एडिशनल राउंड होता है तो आप देखिए यहां से ये जो ऑप्शन है रिटेन एंड वेट का ये हटा दिया गया है। अब आपके पास या तो रिजेक्ट करने का ऑप्शन है या तो आप एक्सेप्ट कर सकते हैं। अब आप चीजों को रिटेन नहीं कर सकते, मतलब डिसीजन आपको एक बार में लेना पड़ेगा। तो एडिशनल राउंड में जो अब तक फिफ्थ राउंड तक आपने अगर कोई भी पर्टिकुलर ब्रांच को फिक्स नहीं किया है या फिर फ्रीज नहीं किया है तो आप एडिशनल राउंड में अपने किस्मत को एक बार और आजमा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपको एक्सेप्ट एंड फ्रीज मिलेगा या फिर रिजेक्ट का ऑप्शन मिलेगा। जो भी मेरिट के बेसिस पे आपको ऑफर दिए जाते हैं उसको या तो आप फ्रीज कर सकते हो या तो रिजेक्ट कर सकते हो, दो ही ऑप्शन है। तो यहाँ पे आपको डिसीजन लेने के लिए एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में, एक पर्टिकुलर ब्रांच में डिसीजन लेने के लिए नेक्स्ट ऑप्शन नहीं मिलेगा। आप या तो एक्सेप्ट कर लो या तो रिजेक्ट कर लो। इस पर्टिकुलर सिनेरियो के पीछे किसी आईआईटी के जाने का कारण ये है कि वो अपने सीट्स को फिलअप करना चाहते हैं, वो वेकेंट नहीं रखना चाहते, क्योंकि फिर से यहाँ पे रिटेन का ऑप्शन दे दिया जाता तो वो सीट वेकेंट हो जाती, क्योंकि आप उसको रोक के रखते हैं, वो आपके लिए रिजर्व हो जाता है जब आप रिटेन का ऑप्शन क्लिक करते हैं। तो तो यहाँ पे क्योंकि रिजेक्ट हो जाएगा तो नेक्स्ट आपके नीचे वाले रैंकर्स को ये ऑप्शन दे दिया जाएगा ताकि वो उस पर्टिकुलर ऑप्शन में अगर वो चाहें तो वो अपनी चीज़ें फ्रीज कर ले या फिर आप फ्रीज कर लो, दो ही ऑप्शन आपके पास है। तो यहाँ पे लिखा भी है कि only for those institutes which would like to continue beyond round nine, round nine तक सारे इंस्टीट्यूट भर जाते हैं और उसके बाद अगर चाहें तो कोई एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट उसके बियॉन्ड जा सकता है राउंड नाइन के बियॉन्ड, जो कि टेंथ राउंड है, जो कि जुलाई 14 से जुलाई 15 तक होगा, only if there is no more additional rounds. ठीक है, तो ये एक डिसिसिव राउंड होता है, ये भी यहाँ पे लिखा हुआ है। Each one of the additional round six seven eight nine and ten is a decisive round. यहाँ पे एक चीज और दिया है गया है जो कि स्पॉट राउंड से रिलेटेड है। अगर आपने रीड किया है एकदम अच्छे से तो आपको पेज नंबर 21 में ये सारी चीजें देखने को मिल जाएगी। तो मैं जस्ट यहाँ पे पेज नंबर 21 में जा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, will any offer will be available at COAP after the final round, यहाँ पे लिखा है नो। मतलब ये है कि फाइनल राउंड होने के बाद, एडिशनल राउंड होने के बाद जितने भी एडिशनल राउंड करवाए जाते हैं वो डिसिसिव राउंड होता है, या फिर आप ये बोल सकते हैं कि आईआईटी अपने सीट्स को वेकेंट नहीं रखना चाहता है, जिसकी वजह से इन राउंड्स को करवाया जाता है और इन राउंड्स में पार्टिसिपेट करने के लिए सारे IITs नहीं रहते। जिन IITs के सीट्स रह गए हैं वेकेंट जिस पर्टिकुलर पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन में, उसी पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन के लिए वो डिसिसिव राउंड का प्लान किया जाता है। मतलब उन राउंड्स में ये प्लान होती है कि सारे सीट्स फिल हो जाए और किसी को भी स्पॉट राउंड में जाने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि स्पॉट राउंड एडिशनल राउंड के बाद आता है। तो यहां पे लिखा है will any offer be available at COAP after the final round? No, after the last final round of COAP no offers will be available at COAP. For any offer admission related matter candidate must visit the respective academic institute admission portal. तो आपको क्या करना है, अगर आपने उन एडिशनल राउंड्स के बाद भी अपनी चीजों को फ्रीज नहीं किया है तो आप उस रेस्पेक्टिव आईआईटी में एक बार झांक सकते हैं, उनके वेबसाइट को एक बार देख सकते हैं कि क्या वो एडिशनल राउंड के बाद कोई स्पॉट राउंड की प्लानिंग कर रहे हैं, क्या उनके सीट्स वेकेंट रह गए हैं। यहाँ पे आप जो सोच रहे हैं कि मुझे इस पर्टिकुलर आईआईटी में ये पर्टिकुलर ब्रांच चाहिए, उसके होने नहीं होने की अनसर्टेनिटी फिर से बढ़ जाती है। और स्पॉट राउंड के लिए आपको फिर से अपना रजिस्ट्रेशन करना रहता है उस पर्टिकुलर आईआईटी में जाके, इसको लिख के रखिए, उस पर्टिकुलर आईआईटी के वेबसाइट में जाके आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, तब जाके आपको स्पॉट राउंड में कोई सीट्स आ, मिलती है। और स्पॉट राउंड में एक चीज और है, स्पॉट राउंड में आपको सीट्स वही मिलेंगी जो आपने प्रीवियसली अपने सीओएपी के रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे उसको अपने ऑप्शन में फिलअप किया था, क्योंकि स्पॉट राउंड में आपको फिर से नहीं पूछा जाता कि आप किस पर्टिकुलर ब्रांच को या फिर किस पर्टिकुलर कॉलेज को आप अपने प्रायोरिटी लिस्ट में रखना चाहते हैं। यहाँ पे प्रायोरिटी लिस्ट फिर से नहीं बनाई जाती, आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रायोरिटी लिस्ट उनके अकॉर्डिंग बनाई जाती है कि किसने किसने उस पर्टिकुलर कॉलेज में अपने मेरिट लिस्ट के आधार पर स्पॉट राउंड के लिए फॉर्म फिलअप किया है, उसके बेसिस पे, उनके मेरिट के बेसिस पे डायरेक्टली एक डिसीजन मेकिंग आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा कि भाई आपने प्रीवियसली सीओएपी में इस पर्टिकुलर ऑप्शन को फिल किया था, जिसके हिसाब से हम आपको ये ऑफर दे रहे हैं, अगर आपको फ्रीज करना है तो कर लीजिए, वरना रिजेक्ट कर दीजिए, ताकि हम इस ऑफर को किसी और को दे सके। तो ये एक डिसिसिव राउंड होता है। यहाँ पे लिखा है will additional spot admission rounds of offer will be available at COAP, तो यहाँ पे लिखा है no after the main and additional rounds, दोनों के बारे में लिखा है at COAP no offers will be available at COAP. Some institutes may like to fill the vacancy with additional spot rounds for which candidate should follow the guidelines of the respective institutes. ठीक है, वो रेस्पेक्टिव इंस्टीट्यूट्स के वेबसाइट में जाना, उनके गाइडलाइंस को फॉलो करना है। उनके अगर कोई सीट्स वेकेंट रह गई होगी तो वो जिस प्रकार का आदेश आपको देंगे उस आदेश को फॉलो करना है, उसके अकॉर्डिंग वो मेरिट लिस्ट तय करेंगे और उसके अकॉर्डिंग आपको कोई सीट्स ऑफर किया जाएगा। In this case admission and offer related information would be available only on the respective institute website, no offer related data will be available at COAP. साफ सुथरा लिखा हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है can I view COAP offer details without registering at COAP and using my own MTech application ID. तो यहाँ पे काफी सारे स्टूडेंट्स जो ऑलरेडी सीओएपी में पार्टिसिपेट नहीं किए हैं, जिनका लो GAT स्कोर था, वो भी ये सोच रहे होंगे कि सर स्पॉट राउंड में मुझे कुछ मिल जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं मिलेगा, स्पॉट राउंड में आपको नहीं मिलेगा। अगर आप सीओएपी में रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो स्पॉट राउंड में आपको रजिस्ट्रेशन करने का ऑफर भी नहीं मिलेगा और आप डायरेक्टली किसी आईआईटी के इंस्टीट्यूट में जाके स्पॉट राउंड में एडमिशन के लिए क्लेम नहीं कर सकते अगर आपने ऑलरेडी सीओएपी में पार्टिसिपेट नहीं किया है या फिर वहां का रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास नहीं है, क्योंकि स्पॉट राउंड में भी एडमिशन आपके सीओएपी के नंबर के अनुसार ही मिलता है। ठीक है, तो ये ऑफर आप ध्यान से देख लेंगे। Can I view COAP offer details without registering at COAP and using my own MTech application ID? No, it is not possible. आपको सीओएपी का भी का ही एप्लीकेशन आईडी यूज करना पड़ेगा, कोई भी अलग से आपको नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे काफी सारी चीजें क्लियर हो जाती है, तो आपको इसके अकॉर्डिंग ही रन करना है। तो मैं जो चीजें आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये कि सीओएपी में स्पॉट राउंड के थ्रू एडमिशन लेने का जो प्लान है, जो आप प्लान किए हैं कि मुझे अमुक आईआईटी में ये पर्टिकुलर स्ट्रीम मिल जाए तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपने अगर किसी पर्टिकुलर आईआईटी के स्पेशलाइजेशन को ऑलरेडी रिजेक्ट कर चुका है तो वो भी आपको नहीं मिलेगा। अगर आपने रिजेक्ट नहीं किया है तो ही आपको पॉसिबल है कि वो चीजें आपको स्पॉट राउंड में ऑफर किए जाएं। ये भी एक एडिशनल चीजें हैं जो आपको ध्यान में रखना है। तो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं इस पर्टिकुलर वीडियो में वो आप ले लीजिएगा कि सबसे पहला पॉइंट कि आपको सीओएपी स्पॉट राउंड की जो निश्चितता है, सर्टेनिटी है, वो नहीं है। सारे इंस्टीट्यूट स्पॉट राउंड में एडमिशन के लिए जो आईआईटी के इंस्टीट्यूट्स हैं स्पॉट राउंड में एडमिशन के लिए अवेलेबल रहेंगे ये ज़रूरी नहीं है। कुछ IITs जिनके सीट्स फिलअप नहीं हुए हैं वही एडिशनल राउंड के बाद स्पॉट राउंड में एडमिशन के लिए अपने पोर्टल पे आपको मैसेज देंगे, तो उसी के थ्रू आपको जाना है। अगर ऑलरेडी आपने फ्रीज कर लिया है अपने इंस्टीट्यूट्स को तो भी आपको ये ऑफर नहीं मिलेगा। जिन लोगों ने फ्रीज नहीं किया है फाइनल राउंड तक उनको ये ऑफर दिया जाएगा। अगर आप ऑलरेडी फ्रीज कर चुके हैं तो आपको ये ऑफर नहीं दिया जाएगा। स्पॉट राउंड एक अनिश्चितता है, यहाँ पे चीज़ें वैसी नहीं है जैसा आप सोच रहे हैं कि मैं एक इंस्टीट्यूट का ये वाला पर्टिकुलर ब्रांच मेरे को अभी ऑफर नहीं हो रहा है तो स्पॉट राउंड में मिल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। स्पॉट राउंड एकदम अनिश्चितता है, यहाँ पे रिस्क ज़्यादा है। तो अगर आपको लगता है किसी आईआईटी को फाइनल राउंड में मुझे फ्रीज कर देना चाहिए और ये एक अच्छी ऑफर मुझे मिल रही है, आगे नहीं मिल सकती क्योंकि ये किसी और को शिफ्ट हो जाएगा, तो आपको फ्रीज कर देना चाहिए। और अगर आपने फ्रीज नहीं किया है तो आप स्पॉट राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। डिपेंड्स अपन कौन से IITs में सीट्स वेकेंट रह गई है, उसी आईआईटी का स्पॉट राउंड आपको मिलने वाला है। ठीक है, so please do not take risk, यहाँ पे रिस्क ना लीजिए। अगर आपको लगता है कि किसी आईआईटी में आपको सीट्स बुक करना है तो कर लीजिए, मेरिट लिस्ट देख लीजिए, काफ़ी सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं ऑलरेडी इस चैनल पे अवेलेबल है, और उसके बाद सेल्फ स्पॉन्सर्ड के भी काफ़ी सारे वीडियोस हैं, और GATE रैंक के आधार पर भी आप डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, आपको स्पॉट राउंड में चीज़ें मिलेंगी या फिर नहीं मिलेंगी। तो इसके बाद मैं आपको बता दूं कि अगर आप GATE ESE या फिर किसी PSU के लिए preparation कर रहे हैं तो अनअकैडमी आपको क्या ऑफर प्राइस दे रहा है अभी। सो, अगर आप GATE ESE, double E C, electronics या फिर इलेक्ट्रिकल के लिए preparation कर रहे हैं तो flat 25% off plus free month का आपको कुछ फ्री मंथ का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। आपको क्या करना है, आपको फाउंडेशन बैच, ये एक नया बैच है जो कि स्टार्ट हो रहा है सिक्सटीन्थ ऑफ जून से, इसको ज्वाइन करना है for GATE ESE and PSU preparation for 2024। यहाँ पे आपके पास प्लस और आइकॉनिक दो सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएंगे। 9 मंथ, 12 मंथ और 18 मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आइकॉनिक में भी 9 मंथ, 12 मंथ और 18 मंथ का, प्लस आइकॉनिक में एडिशनल 2 मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन आपको मिल रहा है। प्राइस अमाउंट यहाँ पे डिस्क्राइब है पूरी डिटेल के साथ। आपको क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन के लिए GA1111 ये कोड यूज करना है और इसको यूज करके आप ऐप के थ्रू अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं for foundation batch which is going to start from 16 June.
और यहाँ पे फ्लैट 25% का ऑफ आपको दिया जा रहा है। अगर हम बात करें कि इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको मिल जाएंगी तो flat 25% off plus free month के सब्सक्रिप्शन के साथ आपको मिलेगा unlimited access to all batches and classes जो ऑलरेडी हो चुके हैं। उसके अलावा आपको मिलेगा इन क्लास डाउट सॉल्विंग, जो कि ऐप में आप फैकल्टी से इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को सॉल्व कर सकते हैं। आपको डिजिटल नोट्स मिल जाएंगे, उसके कम्युनिटी में रहता है ऐप के, और उसके अलावा home delivered notes, printed notes आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगा। Access to 5600 practice question. Practice question का इंपॉर्टेंस GATE में बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस बहुत सारे मिल जाएंगे। डीपीपीज के थ्रू, फैकल्टीज के थ्रू काफ़ी सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको प्रोवाइड किए जाते हैं विद सॉल्यूशन। ठीक है, एक बहुत अच्छी प्लानिंग है अनअकैडमी वर्कशॉप के नाम से, जिसकी रजिस्ट्रेशन अमाउंट 99 है। ये जून 18 को प्लान किया गया है। यहाँ पे आपको सारे ब्रांच के जो टॉप एजुकेटर्स है उससे इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा और अपने आप के लिए करियर प्लान आगे आप कैसे करें, कॉलेज के साथ कैसे प्लान करें, जॉब के साथ कैसे प्लान करें, ऐसे काफ़ी सारी क्वेरी आपकी इंटरेक्ट करके आप सॉल्व कर सकते हैं। आप जो रजिस्ट्रेशन अमाउंट 99 देंगे उस वर्थ है, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगा टॉपिक वाइज 10 ईयर का PYQ with detail solution GATE का, आपके पर्टिकुलर ब्रांच का। यहाँ पे आपको किट मिल जाएगा इंटरव्यू क्रैक करने के लिए, साथ में वॉइस इंटरेक्शन आप कर सकते हैं अपने फेवरेट फैकल्टी के साथ, जो यहाँ पे आपको टॉप एजुकेटर्स के चेहरे दिख रहे हैं आपके ब्रांच से। और यहाँ पे सर्टिफिकेट मिल जाएगा आपको वर्कशॉप अटेंड करने का, और GA1111 code use करके आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन अमाउंट मात्र 99 है। ठीक है, अगर आप इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं तो आपको इसी रजिस्ट्रेशन में Umesh dhande sir जो इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के टॉप एजुकेटर हैं, इनसे इंटरेक्ट करने का एक बेहतरीन मौका मिल जाएगा जून 18 को। ठीक है, तो आप फटाफट से रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। ये वो बंदे हैं जो last year top, uh, single digit rank GATE में लेके आए थे। आपकी भी प्लानिंग ऐसी है तो आपको भी मेहनत करना पड़ेगा हमारे साथ जुड़ के। ठीक है, तो कैसे जुड़ना है मैं बताता हूँ। आपको अनअकैडमी फाउंडेशन कोर्स से जुड़ना है, जिसका बैच ए स्टार्ट हो रहा है इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच के लिए, इंग्लिश हिंदी दोनों में उसमें आपको टीच किया जाएगा। 16 जून ऑफ से स्टार्ट हो रहा है। 2024 की प्लानिंग अगर आप GATE और PSU के लिए कर रहे हैं तो आपके लिए सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है सिग्नल सिस्टम और नेटवर्क थ्योरी। GA1111 code है, इसको यूज करके आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए ताकि आप इस क्लास को अटेंड कर सके। अगर आप इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हैं 2024 के लिए फाउंडेशन बैच में रजिस्ट्रेशन करके 16 जून से आप क्लास अटेंड कर सकते हैं सिग्नल एंड सिस्टम और नेटवर्क थ्योरी की बैच ए स्टार्ट हो रहा है इलेक्ट्रिकल का इंग्लिश लैंग्वेज में। ठीक है, GA1111 code है, इसको यूज कर लीजिए आप रजिस्ट्रेशन करने के लिए। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो आपको ये सारे बुक्स जो है वो होम डिलीवर्ड किए जाएंगे। इसमें GATE के सारे बुक्स हैं, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें या फिर इलेक्ट्रिकल की बात करें तो सारे बुक्स आपके लिए अवेलेबल है।
ठीक है, अगर आप इसरो की तैयारी कर रहे हैं और मॉक टेस्ट के लिए प्लान कर रहे हैं तो आपको सिक्स फुल लेंथ मॉक टेस्ट दिया जा रहा है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, बहुत ही मिनिमम प्राइस है, जिसमें कंप्यूटर साइंस, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चे मॉक टेस्ट के लिए जुड़ सकते हैं इसरो के साइंटिस्ट इंजीनियर पोस्ट के लिए। इसके अलावा अगर आप फाइनेंशियली चैलेंज्ड हैं तो आप ज़ीरो परसेंट इंटरेस्ट में नो कॉस्ट ईएमआई में अपने कोर्सेज को बुक कर सकते हैं। इसका सारा रिलेटेड पेपर वर्क जो है वो फटाफट हो जाएगा। जस्ट आपको इस नंबर पे कॉल करना है और इस नंबर पे कॉल करके आप अपनी क्वेरीज को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप ऑफलाइन से पढ़ना चाहते हैं तो दिल्ली में मेहरौली, रामानंद हाउस, अरबिंदो मार्ग मेहरौली में आपके पास ये जो अनअकैडमी का ऑफलाइन सेंटर अवेलेबल है, तो इसका एडमिशन ओपन है। फटाफट से आप जाइए, इस नंबर पे कॉल कीजिए या फिर आप वहाँ पे फिजिकली भी जाके अपने रजिस्ट्रेशन को करवा के पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। So this is all about. और यहाँ पे आपको बता दूं कि क्रैक योर GATE पोटेंशियल, तो इसके लिए आप जो भी क्वेरीज है उसके लिए कॉल बुक कर सकते हैं आप इस नंबर पे कॉल करके कि किस टाइम पे आपको कॉल चाहिए, किस टाइम पे आपको क्वेरीज को पूछना है, तो अपने टाइम के अनुसार आप एक कॉल बुक कर सकते हैं जिसका नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है। Okay, thank you and all the best from my side.